हेलो एवरीवन, नेहा के किचन में आप लोग का स्वागत है। अचारी बैगन की रेसिपी लेके आ गई हूँ। गैस पे चढ़ाए हैं कढ़ाई, उसमें डाले हैं चार स्पून सरसों का तेल। तेल गर्म हो गया है तो मेथी दाना डालें। मेथी दाना चटकने लगा है तो वहाँ पे ऐड किए हैं तीन बड़ा साइज़ का चॉप किया हुआ प्याज। उसको ढक के कुछ देर तक पकाएँगे। ये बैगन की रेसिपी, अचारी बैगन बहुत टेस्टी होता है खाने में। इसको पराठे या रोटी किसी चीज़ के साथ आप खाइए, बहुत स्वादिष्ट बनता है। अच्छे से इसको भूनेंगे। उसके बाद ऐड करेंगे यहाँ दो बड़ा साइज़ का टमाटर चॉप किया हुआ। मैं चॉपर में चॉप की हूँ, इसलिए बारीक दिख रहा होगा आप लोग को। इसको अच्छे से मिलाएंगे। यहाँ ऐड कर दिए नमक। नमक ऐड करने से जल्दी से कुक हो जाएगा। हल्दी पाउडर ऐड कर रहे हैं हाफ स्पून। मैं बैगन ली हूँ 500 ग्राम। लाल मिर्च पाउडर वन स्पून ऐड करेंगे। धनिया पाउडर वन स्पून ऐड करेंगे। अब ऐड करेंगे गरम मसाला वन स्पून। यहाँ पे कलर के लिए मैं कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का ऐड कर रही हूँ वन स्पून। इससे कलर बहुत अच्छा आता है सब्जी में, देखने में भी बहुत अच्छा लगता है। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, ढक के पकाएंगे। मसाला अच्छे से पक गया है तो यहाँ पे दो से तीन स्पून पानी ऐड करेंगे। देख लीजिए, ज़्यादा पानी मैं ऐड नहीं की हूँ, दो से तीन स्पून। ऐसे पतला वाला बैगन मैं ली हूँ, बीच में से चीरा ऐसे लगा ली हूँ, कट लगा ली हूँ। बैगन को अब ऐड कर देंगे। इतना ही पतला बैगन लेंगे तो सब्ज़ी आपकी बहुत अच्छी बनेगी। और मिक्स करेंगे सब, ढक के इसको पकाएंगे। यहाँ पे कुछ मैं हरी मिर्च डाल रही हूँ, टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। अच्छे से मिक्स करेंगे। चेक कर लेते हैं। देखिए सब्ज़ी बन के कितनी अच्छी लग रही है। ऐसे ही बन के एकदम सूखा सूखा बहुत ही अच्छा लगता है। इस रेसिपी से एक बार ज़रूर आप लोग ट्राई करिएगा।
जैसे बहुत लोगों को बैगन की सब्ज़ी नहीं पसंद है, भरता पसंद आता है, कुछ लोगों को ऐसे मसालेदार कलौंजी टाइप की सब्ज़ी अच्छी लगती है। अब यहाँ ऐड करेंगे आमचूर पाउडर 1 स्पून, इससे स्वाद बहुत अच्छा आता है।
अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप पानी ऐड करोगे तो बिल्कुल आपकी सब्ज़ी अच्छी नहीं बनेगी, स्वाद ही नहीं आएगा। आप धीमी आंच पे और इत्मीनान से बनाइए, आपका सब्ज़ी बन के बहुत ही टेस्टी तैयार होगा, सबको बहुत पसंद आएगा। इसको ढक के 2 से 3 मिनट पकाएंगे। देखिए तेल कैसे सेपरेट हो गया, सब्ज़ी अपनी बिल्कुल बन के रेडी हो गई है, बिल्कुल तैयार है। अब कर लेते हैं इसकी प्लेटिंग। I hope कि मेरी वीडियो आप लोग को अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और कमेंट करिए और बताइए कहाँ से आप लोग देख रहे हैं मेरी वीडियो। तो कमेंट बॉक्स में लिखिए आप लोग को मेरी रेसिपी कैसी लगती है।